गीता रैसी के बावनवे एपिसोड में आप सभी भाई बहनों का हादिक स्वागत है हम काफी वर्षों से यग्य तप आदी करते आए हैं और आज की दुनिया में हमें अनेक प्रकार का ज्यान भी प्राप्त है आज मनुष्य अनेक मतों पर चलता है किन्तु अगर वह भगवान की मत पर चले तो उसे यह यग्य तप करने की कोई आवश्यक्त नहीं क्योंकि उस परंपिता से हमारा बहुत घनिष्ट संबंध है जिससे हमें सर्व प्राप्तियां होती है फिर भी इन श्लोकों में परमात्मा ने बताया है कि हम श्रद्धा पूर्वक ज्यान कैसे लें और यग्य तप कैसे करें तो आईए देखते हैं ओम स्यान्ति श्रिमत भगवत गीता हम सभी के लिए एक बहुत सुन्दर गाइडलाइन है जो स्रेश्ट आचरन करने वाले मनुस को बिलकुल यथार्थ स्रिमत देदेती है सभी सास्त्रों का ध्यन तो किसी के लिए भी संभव नहीं है फिर सास्त्रों की भिन-भिन मते कभी-कभी मनुस को भ्रहमित भी कर देती है ये करें या ये करें ये सत्त है या ये सत्त है ये त्यागने योग है या ये त्यागने योग है पर तो स्रिमत भगवत गीता एक बहुत इस्पस्ट स्रीमत हम सभी के सामने प्रदान करती है हम सब को तो ये स्रेष्ट भग्य प्राप्त हुआ कि भगवान के स्री मुख से हमने डैरक गीता ग्यान सुन लिया आप सब तो गीता ग्यान पढ़ेंगे हमने सत्य गीता ज्यान भगवान के मुख से सुना इन कानों के द्वारा सुना उसका आनंद तो कुछ और ही है और कहें या उससे बढ़कर आनंद तो और कुछ नहीं होता जब निराकार ज्यान सागर परमात्मा साकारतन में बैठ कर अपने वत्सों के सामने ज्ञान अम्रत की वरसात करते हैं ऐसा स्रहिष्ट भग्ये तो कुछ गिनी चुनी पवित्रात्माओं को ही मिला हुआ है आज भी ये कारिय हो रहा है भगवान ने इस सत्रवे अध्याय में अब हम अध्याय सत्रह में प्रवेश कर चुके हैं हर चीज के तिन तिन विभाग किये हैं स्रद्धा तीन परकार की भोजन तीन परकार का सात्विक, राजसी और तामसिक यग्यतप और दान तीन परकार का सात्विक, राजसी और तामसि इन सब की ही चर्चा की है तो हम भी आज सार रूप में आपके समक्ष इन की चर्चा कर रहे हैं स्रद्धा मनुस के अंदर एक नेचूरल स्वभाव संसकार के आधार पर भी होती है किस ने जनम जनम किस की भक्ति की है निराकार की की है साकार की की है देवी देवताओं की की है भूत प्रेतों की की है उस आधार पर भी सरद्धा होती है जिसके जिसमें सरद्धा होती है उससे उसको कुछ न कुछ तो प्राप्थो ही जाता है द्वापर युक के प्रारंब से निराकार की भक्ती का प्रिशलन हुआ बहुत से लोग उससे जुड़ गए बाद में साकार भक्ती सुरू हुई विश्नु की भक्ती सुरू हुई संकर की भक्ती शुरू हुई उसके बाद शिरी करश्ण और शिरी राम की भक्ती शुरू हुई और आज हम देखते हैं सब की भक्ती हो रही है निराकार शिव की भी महादेव की भी विश्नु स्वरूप की भी शिरी-करश्ण और राम की भक्ती तो बहुत हो रही है शाती-सात अनेक देवी-देवताओं की और सिव्चक्तिओं की भक्ती भी प्रबल रूप से यहाँ पर देखने में आती है गनेश उतसव में गनेश में हो जाता है सारा देश तो नवरात्री में दुरगा में हो जाता है शिव सक्तियों से संपन हो जाता है हमारा सारा देश तो कुछ लोग इस अंसार में भूत, प्रेत, पिशाच, यक्स इन सब की भी पूजा कर रहे हैं ये पूजा तामसिक पूजा है वास्तों में निराकार परमात्मा का पूजन सात्विक पूजन है और अन्य देवी देवता और सिव सक्तियों का पूजन राजसी पूजन कहलाएगा क्योंकि परमात्मा एक है उनकी सर्व स्रेश रचना देवी देवता है भूत प्रेत तो अपने पाप कर्मों की रचना है ठीक है भूत प्रेत पिसाच इन सबसे मन उसकुछ न कोई सिद्धी प्राप्त करके कहीं कल्यान का काम और कहीं दूसरों को कस्त देने का काम भी करते रहते हैं ऐसे बहुत सारे तंत्रिक लोग संसार में हैं जो कल्यान का काम कम दूसरों को कस्त देने का काम ज़ाद करते हैं और अनेक भोले भाले या पीडित लोग उनके पास जाकर धन देकर उनसे अपने काम सधवा लेते हैं अल्पकाली इन प्राप्ती होती है निराकार परमात्माद दाता है वो सब कुछ सदाकाल के लिए देता है देवताओं ने भी जो कुछ प्राप्त किया है वो उससे प्राप्त किया है देवताओं से भी हमें सर्वस्व प्राप्त नहीं हो सकता सर्वस्व प्राप्त हो सकता है केवल एक परमपिता से उसमें भी यदि हम ध्यान दें तो केवल उसकी पूजा करने से नहीं केवल उससे मांग लेने से नहीं बलकि उसके अधिकारी बच्चे बन जाने से हमारा संबन आज तक उससे भगवान और भक्त का रहा हम उसकी महिमा करते आए उसका पूजन कीर्टन करते आए और उससे कुछ ना कुछ मांगते आए श्यानती दो, शक्ती दो, बुद्धी दो ये काम पूरा कर दो, ये मनुरत पूरा कर दो और भगवान क्योंकि दाता है तो भक्त के रूप में हमें वो सब कुछ देता रहा थोड़ा थोड़ा देता रहा सब कुछ तो क्या कहेंगे हम तरप्त होते रहें थोड़े दिन में फिर कमी पढ़ गई फिर पहुंच गए एक तो भगवान स्वायम हसी में कहते हैं तुम मेरी रोज महीमा करते हो मुझे याद दिलाते हो तुम ज्यान के सागर हो तुम पापकटेश्वर हो तुम मुक्तिदाता हो तुम विघन हरने वाले हो तुम सुक्षयानती देने वाले हो तुम पतित पावन हो मैं भूल गया हूँ क्या जो मुझे रोज-रोज मंदिर में जाके सबेरे सबेरे याद दिलाने लगते हो भगवान को भी तो हसी आती होगी वो कहता है तुम अपनी महिमा स्वयम को याद दिलाओ तुम कितने अच्छे हो तुम आत्माए हो तुम्हारे अंदर देवत्व है स्वयम को याद दिलाओ तो आसरी वृत्तियों से तुम बच जाओगे इस सबसे भी अच्छी बात है भक्त और भगवान के नाते से भी स्रेश नाता है बाप और बच्चे का हम उसके बच्चे बन जाएं हम उसके बच्चे हैं अविनासी रूप से आत्मा परमात्मा की संताम है हम उसे परमपिता कहते हैं वही हमारा परमपिता परमशिक्सक और परमसदगुरु है वो हमारा सच्चा मित्र भी है क्यों न हम उससे नाता जोड लें और अधिकारी बनकर उससे सब कुछ प्राप्त कर लें देवताओं के पूजन की अपेक्सब बहुत अच्छा होगा कि हम अपने अंदर छुपे हुए देवतों को पहचान ले और उसे फिर से अपने जीवन में ले आए भूत प्रेतादी की तामसिक पूजा की तो बात ही नहीं है उससे च्छनिक प्राप्तियों के अलावा कुछ भी मिलने वाला नहीं है ऐसे ही भगवान भोजन का भी तीन सुरूप बताते हैं सात्विक राजसी और तामसिक सात्विक भोजन वो है जो चित्त को पवित्र करे जो हिर्दय को सुद्ध करे जो बुद्धी को बल प्रदान करे जो मन के विचारों को स्रेष्ट बना दे, ऐसा भोजन, जो सरीर को भी सुख दे और मन को भी सुख प्रदान करे, आत्मा को भी सुख प्रदान करे, सात्विक भोजन कहलाता है, रस्युक्त भोजन, ताजा भोजन, साकाहरी भोजन, परमात्मा की याद में बनाया हुआ भोज सात्विक भोजन कहलाता है जो हमारे सरीर में से अनेक रोगों को विनस्ट करता है हमारे विचारों को महान करता है सुद्ध करता है दूसरा भोजन है राजसी भोजन लवन युक्त खटे, बहुत मीठे कडवे, बासी, रखे हुए ऐसे भोजन जो सरीर को भी कस्ट पहुँचाते हैं बहुत तले भुने बहुत मसालेदार जो सरीर में रोग पैदा करते हैं बुद्ध को भी थोड़ा मंद कर देते हैं दिल पर बुरा असर डालते हैं ऐसा राजसी भोजन तीसरा है तामसी भोजन समझाने की अविश्रक्ता नहीं मानसाहरी भोजन पासी भोजन बहुत कड़वे रूखे भोजन सरीर में बिमारी पैदा करने वाले भोजन मन में तनाव पैदा करने वाले भोजन गैसिज पैदा करने वाले अमल पैदा करने वाले भोजन तामसिक भोजन है इसमें सराब, मानसाहार दूमरपान सब आ जाता है जो तामसिक भोजन करता है उसकी वरत्ति तामसिक होती जाती है जो राजसी भोजन करता है वो बीच में रहता है कुछ बुरे विचार, कुछ अच्छे विचार कुछ बुरे कर्म, कुछ अच्छे कर्म लेकिन जो वन मनुस सात्विक भोजन करता है जो मनुस सात्विक वातावर्ण में भोजन बनाता है जो मनुस सात्विक वातावर्ण में रहकर भोजन खाता है जो परमात्मा की याद में मन बुद्धी को इस्थिर करके भोजन बनाता है और फिर उसे इस्थिती में भोजन खाता है उसके विचार सात्विक हो जाते हैं आत्मा सुध होने लगती है दिल सुध हो जाता है अंदर में सात्विक ताका विस्तार होने लगता है और इससे कर्मेंद्रियां जीत बनने का पुरसार्थ कर रहे हैं, जो योगी और पपस्वी स्वयम को एक आग्दचित करना चाहते हैं, जो मनुस अपनी साधनाओं में सफलता देखना चाहता है, सत्य सिद्धियों को प्राप्त करना चाहता है, उसके लिए सात्विक अहार आवश्चक है, आपने भांग पी ली, आपने मांस का सेवन कर लिया, सराब चड़ा ली और सोचें आप क्या बहुत अच्छे योगी बन जाएंगे, आपको परमातम मिलन की अनुभूती हो जाएगी, ये संभव नहीं है, इस गंदे भोजन की दुरगंत क्या परमातमा तक नहीं पहु कि दुरगंत के समी पाना चाहता है, तो बहला भगवान कैसे आएगा, जब उसके मंदिरों में भी सुगंधी की जाती है, इतर छड़के जाते हैं, अगर बत्ति और धूप जलाई जा सकती है, तो क्या सराब की बदबू से आकरसित होकर वो आपके पास आएगा, क्या बद तीन परकार का होता है, वैसे तो आजकल समाज में यग का परचलन प्राय लोप ही हो गया है, बहुत कहीं कहीं यग होते हैं, वेद बंतरों की आवाज सुनाई देती है, जिन से कभी वातावन गुझा करता था, आज तो फिल्मी गीतों की, टीवी की, और अनेक बुरे किया जाता है, दान पुन्न के साथ किया जाता है, सब को संतुस्ट करने के लिए किया जाता है, निशकाम भाव से किया जाता है, ऐसा यग्य, सात्वे की यग्य है, वो यग्य जो सकाम होकर किया जाता है, किसी मनुरत की पूर्ती के लिए किया जाता है, जल्डिवाजी में किया जाता है और कुछ ऐसी चीजे कुछ दिखावा कुछ मान सम्मान इन सब के लिए किया जाता है राजसी और तामसी तो हम समझ गए जो केवल दिखावे के लिए जिसमें न कोई विदिविधान है न कोई अन का त्याग है न अन का जिसमें केवल मनुस अपना दंब और अभिमान का दिखावा करता है कि मैं भी यग करता हूँ ऐसा यग तामसिक यग कहलाता है अब परमात्मा तप की चर्चा कर रहे हैं तपस्वी तो इस संसार से प्राय लोप हो चुके हैं यह लोगों ने समझ लिया है कठिन तप करना एक टांग पर खड़े हो जाना किसी मंत्र का लंबे काल तक अभियास करना मौन रख लेना सदा के लिए सरीर को अन न देना पानी में खड़े रहना ये सब तप हैं तो देखिए सुनिए भगवान तप किसे कह रहे हैं मन की तपस्या, वानी की तपस्या, कर्म का तप तीनों की अलग-अलग व्याख्या कर रहे हैं परमात्मा सबसे पहले उन्होंने सारीरिक तप की चर्चा की है देवता, ब्रहम्मन, गुरू, ज्यानी जन इन सब का पूजन करना जीवन में पवितरता, सरलता, ब्रहम्चरिये और अहिंसा का पालन करना ये सारीरिक तप हैं अर्थाज्यों अपने से बड़े हैं, पूजनिये हैं, उनका सम्मान करना आज अभिमान वस होकर मन उस दूसरों का सम्मान नहीं करता वो ज्यानियों को ज्यानी नहीं समझता, बड़ों को बड़े नहीं समझता, देवताओं को देवता नहीं समझता अपने कोई सब कुछ समझता है लेकिन जिसे तप करना है सारी रिक तप उसके लिए ये आवश्चक है वो अपने बड़ों का सम्मान करें है पूजनकार्थ है सम्मान करना पूजनकार्थ ये नहीं कि हम उनकी रोज पूजाई करते रहेंगे सरलता, पवितरता, ब्रह्मचरिये और अहिंसा बहुत अच्छे चारो गुन वर्णन किये गए है इनका पालन करना सारी रिक तप है अपने चित को सरल बनाना हम इसकी चर्चा पहले कराए है जल्डिवाजी में काम न करना इजी नेचर बना देना ये सरलता है मन वचन करम की पवितरता अपनाना सभी विकारों से मुक्त स्वयम को करना करमेंद्रियों का निग्रह करना ये पवितरता है सारी रिक रूप से विशे भोगों का त्याक करना ब्रह्मचरिये है किसी को भी दुख न देना किसी को भी न मारना अहिंसा को प्राय लोग ये तुमान लेते हैं कि किसि को न मारा जाए, मान सहार न किया जाए प्रन्तो इसके सुक्स्म रूप पर भी हम ध्यान दें किसी को मन, वचन, करम से दुख देना भी हिंसा है जिसे संपूर्ण हिंसक बनना हो उसे दूसरों को सुख देना चाहिए भगवान के सब्दों में तो कामवासना और क्रोध ये दोनों ही सबसे बड़ी हिंसा है इनका तप करना है, इनका निरोध करना है, इनको छोड़ देना है दूसरी बात है वानी का तप, बोलता तो हर्मनुस है, लेकिन किसी के बोल बड़े सुखडाई होते हैं किसी के बोल सुनकर लोग चाहते हैं कि ये वक्ति बोल ताई रहे, अमरत वरस रहा है तो किसी के बोल ऐसे सापित करने वाले, कर्स देने वाले होते हैं लोग उससे दूर रहना चाहते हैं उसके बॉल सुनना भी नहीं चाहते हम ऐसे बॉल बॉले जो दूसरों की पीडा हरी जाए हम ऐसे बॉल बॉले जो दूसरों के लिए वर्दान बन जाए हम ऐसे बॉल बॉले जो दूसरों के तनाव कम हो जाए ठीक बात है ना सबी प्रेक्टिस करेंगे इस तरह की हमारे बोल दूसरों को स्यानति प्रदान करने वाले हो हमारे बोल स्वमान के बोल हो हमारे बोल हींता के बोल न हो हमारे बोल मीठे भी हो प्रिय लगने वाले भी हो तो कम से कम भी हो वो मनुस जो थोड़े सब्दों में ज़्यादा बात कह जाए बुद्धिमान है और ऐसे लोग आपने बहुत देखे होंगे जो आधा गंटा बोलते रहेंगे और बोलने के बाद यदि सोचा जाए कि इन्होंने क्या कहा तो कुछ समझ में नहीं आएगा Meaningless वानी ऐसी वानी का कोई महत नहीं होता है जो लोग अपनी वानी पर संयम कर लेते हैं वास्तों में वो वानी की सिध्धी को प्राप्त कर लेते हैं भगवान वानी के तब का वर्ण करते हुए कह रहे हैं दुसरों को सुख दान देने वाले बोल बोलना अपने मुख से भगवान की वानी बोलना अर्थात उसका ज्ञान दूसरों को देना सत्य भासन बोलना यानि वानी को सयमित करना controlled वचन हो हमारे यह नहीं हम बोलते जाएं बोलते जाएं uncontrolled वानी हो जाएं हमारी कुछ भी बोलते जाएं हमें भी पता न चले के हम क्या बोल रहे हैं ऐसी वानी अपने लिए और दूसरों के लिए बड़ी कस्ट कारख होती है हम वानी का भी सयम करें अपने जीवन में तो सारी रिक तब भी हमें करना है वानी का तब भी करना है लेकिन बहुत बड़ी तपस्या है मन की तपस्या अर्थात जो मन उस अपने मन को प्रसन रखना जानता है जो अपने मन को श्यांत रखना जानता है जिसके अंदर पिचारों की और भावनाओं की पवित्रता है बहुत सुंदर सब्द का वर्णन है जिसने मन का निग्रे कर लिया है यह मन की तपस्या है हम सभी इस तपस्या की और चलें जिसने मन को साध लिया उसके लिए कुछ भी प्राप्त करना से इस नहीं जाए जाता जिसने मन पर नियंतरन पालिया उसे संकल्पों की सिध्धी प्राप्त हो जाती है जो अपने मन को सही दिशा प्रदान करते हैं, उनके अंदर संकल्प शक्ति का प्रवेश हो जाता है, उनके विचार, उनके लिए ही बड़े कल्यानकारी और सुखदाई हो जाते हैं, तो हम सभी सरीर की, वानी की और मन की तफस्या को भी अपना लक्स बना लें, क्योंकि इन तेनों के द्वारा हमारी आत्मिक शक्तियां बढ़ती हैं, और जो अमारे आत्मिक शक्तियां बढ़ जाती हैं, हम ना केवल परमात्मा के समी पहुंच जाते हैं, लेकिन उसके वरदानों का, उसकी सामि पता का और उसके संबंधों का बहुत आनंतकारी अनुभव प्राप्त कर लेते हैं तो आईए देखते हैं ये तब तीन प्रकार की होते हैं ये तो आपने देखी लिया है हर मनुश्य आत्मा तीन अवस्थाओं से होकर गुजरती है तो अब यह समय आ गया है जब स्वयम परम पिता परमात्मा इस धर्ती पर आकर हमें सतो प्रधान बनाने का कारे कर रहे हैं तो मैं आपको यह निमंत्रन देती हूँ कि आपके अपना संबंध उस परमात्मा से जोड़कर अपने जीवन को सुखी बनाए इसी के साथ हम बावनवे एपिसोड के अंतमया पहुचे हैं अब हमें जाएं शिवती प्रीत ने सिखलाया सबसे प्रीत ने पाला सारे दुनिया अपनी है अब कोई नहीं बेगाना सबसे प्रीत ने पाला सबसे प्रीत ने पाला शिवती प्रीत ने सिखलाया सबसे प्रीत ने पाला सबसे प्रीत ने पाला मर गई दिखाया तुरे एसा हो गई ज्यान की भूर पाना था जो पालिया है बांड़े तुझे से डौर और का हम पाहेंगे यह यह अनमोल खजाना यह अनमोल खजाना शिवती प्रीत ने सिखलाया सबसे प्रीत ने बाला सबसे प्रीत ने बाला दिव गुणों से शिव बाबा दो हमको रोज सजाएं जो दिविन्दों से ने बाल गेतं स्नी हसना ने दाएं दसुती शाओं को मेहकाय तेरा प्रेम तराला तेरा प्रेम तराला शिव के प्रीत ने सिखलाया सबसे प्रीत ने बाला सबसे प्रीत ने बाला शिव के प्रीत ने सिखलाया सबसे प्रीत ने बाला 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 सबसे प्रीत ने सबसे प्रीत ने बाला सबसे प्रीत ने बाला सबसे प्रीत ने बाला सबसे प्रीत ने बाला सबसे प्रीत ने वसे पनासी ओच्चानी बच्चानी